Hello friends, Job Career India के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे GST से बन रहे कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हर वर्ष पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन हर एग्जाम के लिए है। तो आइए देखते हैं GST से हमारे कौन कौन से क्वेश्चंस बन रहे हैं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, GST का पूरा नाम क्या है? इसका सही आंसर है goods and service tax. GST का पूरा नाम है goods and service tax. इसे हिंदी में वस्तु और सेवा कर भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, GST परिषद का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका आंसर है दिल्ली। अगला क्वेश्चन है हमारा, GST लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? इसका सही आंसर है फ्रांस। GST लागू करने वाला विश्व का पहला देश फ्रांस है। फ्रांस उन्नीस सौ चौरानवे में GST लागू करने वाला विश्व देश बना। अगला क्वेश्चन है, GST किस प्रकार का कर है? इसका सही आंसर है अप्रत्यक्ष। GST एक अप्रत्यक्ष प्रकार का कर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में GST लागू करने का सुझाव किसने दिया था? इसका सही आंसर है विजय केलकर समिति ने। अगला क्वेश्चन है, GST को भारत में पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? इसका सही आंसर है असम। अगला क्वेश्चन है, GST दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है एक जुलाई। GST हर वर्ष एक जुलाई को GST दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में GST का प्रस्ताव कब लाया गया था? तो इसका सही आंसर है सन दो हजार में। भारत में GST का प्रस्ताव पहली बार सन दो हज़ार में लाया गया था। अगला क्वेश्चन है, GST की चोरी करने में कितने साल का कारावास होता है? तो इसका सही आंसर है पाँच साल। अगला प्रश्न है हमारा, भारत में कौन सा संविधान संशोधन के तहत GST पारित किया गया? इसका सही आंसर है एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन। अगला प्रश्न है, GST पंजीकरण में कुल कितने अंक है? इसका सही आंसर है पंद्रह अंक। GST पंजीकरण में कुल पंद्रह अंक है। अगला प्रश्न है, GST की दरें कितने प्रकार की होती है? तो GST की दरें पांच प्रकार की होती है, जिनमें जीरो प्रतिशत, पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अठारह प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत की दरों का कर लगता है GST में। अगला प्रश्न है हमारा, GST बिल में राष्ट्रपति ने कब मंजूरी दी थी? इसका आंसर है सितंबर दो हज़ार सोलह में GST बिल को राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने दी थी। अगला प्रश्न है हमारा, भारत का GST किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो इसका सही आंसर है कनाडा। सर्वप्रथम GST बिल का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर है असीम दास गुप्ता। हमारा अगला प्रश्न है, GST बिल को सबसे पहले पारित कहाँ किया गया था? इसका सही आंसर है तेलंगाना। GST बिल को सबसे पहले तेलंगाना में पारित किया गया था। आज के सेशन में फ्रेंड्स हमने GST से बन रहे कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर किया है। इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी नोटबुक में। ये क्वेश्चंस आपके हर एग्जाम में पूरी मदद करेंगे। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो में कोई आपको त्रुटि समझ में आती है तो आप उसे कमेंट्स कीजिएगा और अगर GST से रिलेटेड आपके पास कोई क्वेरी या आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो उसे भी कमेंट्स कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।